आप लोगों के विशेष मांग पर mock test का एक और सत्र लेकर के आ रहा हूं और यह सत्र आप देख सकते हैं अंग्रेजी भाषा से लेने जा रहा हूं, क्योंकि बहुत लोगों की मांग थी कि थोड़े प्रश्न परीक्षा से पहले अंग्रेजी भाषा के प्रश्न साझा किए जाएं। इस mock test में देखिए कुछ खास प्रश्न ही लूंगा मैं। सबसे पहला है, देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि some of the sentences have errors, अर्थात एरर फाइंडिंग। एरर फाइंडिंग के तरीके के ऊपर मैंने दो दिन पहले एक वीडियो डाला था, उसको आप लोगों ने देखा होगा, उसी को आधार मानकर आज बात करते हैं। देखिए पहला वाक्य कहता है I hope to go to shopping this weekend if the weather permits. इसमें आपको एरर बताना है कि किस हिस्से में एरर है। यहाँ देखिए इसमें ए वाले हिस्से में एरर है, क्योंकि गो के साथ टू लगाने की आवश्यकता नहीं, गो शॉपिंग ही यहाँ चलेगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न कहता है Delhi police has decided to impose prohibitory orders. इसके ऊपर काफ़ी Telegram वगैरह में कई जगह बहसें चली थी, तो इस पर हम विशेष बात करेंगे। In border areas of the national capital in anticipation of fresh Jat stir over reservation, A B C part में है और डी है इसका नो एरर। प्रश्न के अनुसार इसके बी वाले हिस्से में, बी वाला हिस्सा कौन सा है? बी वाला है in border areas of the national capital, इसमें त्रुटि है। कुछ लोगों का कहना है नेशनल कैपिटल नहीं होगा, कुछ लोग कुछ कहते हैं, लेकिन यहाँ जो भूल है वह है बॉर्डरिंग होना चाहिए, बॉर्डर एरिया नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न कहता है कि he is a dear student to all the teachers. तीन नंबर प्रश्न, इसमें कहाँ गलती है आप सबको पता ही है, बी वाला हिस्सा। अब यहाँ he is a dear student to जो लिखा हुआ है, इसमें आपको परिवर्तन करना पड़ेगा, इसमें लिखना पड़ेगा स्टूडेंट डियर टू। अर्थात अगर आप सूत्र के अनुसार देखें, फॉर्मूला कहता है नाउन, नाउन के बाद एडजेक्टिव आता है, नाउन के बाद एडजेक्टिव आएगा, फिर उसके बाद प्रीपोजिशन आता है। तो इस आधार पर स्टूडेंट नाउन हो गया, उसके बाद डियर एडजेक्टिव हो गया और उसके बाद प्रीपोजिशन लगाते हैं और इस तरह से इस वाक्य की संरचना पूरी होती है। चौथे नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। चौथा नंबर प्रश्न कहता है everyone were happy to hear about this success. मैंने कल वाले सत्र में बताया था एवरीवन, ईच और एनीवन, इस तरह के जब वाक्य होते हैं तो उनका फॉर्मेशन कैसे किया जाता है। अर्थात ये जो एवरीवन वाला हिस्सा है इसमें गलती है, यहाँ एवरीवन के साथ वेयर का प्रयोग नहीं होगा, वॉज का प्रयोग होगा। आगे बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न कहता है कि do you know that Mister Bhatia is our English teacher.
आमतौर पर कि अगर साधारण ढंग से पढ़ें तो इसमें आपको कहीं गलती नहीं दिखाई देती है, लेकिन इसमें जो सी वाला हिस्सा है, सी वाले हिस्से में गलती है। इज़ आवर इंग्लिश टीचर, क्या होना चाहिए? यहाँ होना चाहिए टीचर ऑफ इंग्लिश, लेकिन आमतौर पर हम लोग बोलचाल में इज़ आवर इंग्लिश टीचर ही बोलकर चला लेते हैं, लेकिन ऐसा प्रयोग यहाँ नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आइए छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न कहता है I told him that I am going to the office, no error. क्या होना चाहिए? छठे प्रश्न में सी वाला जो हिस्सा है उसमें गलती है। क्या गलती है? I am going to the office, क्या होना चाहिए इसमें आप बताएं। यहाँ देखिए इसमें टोल्ड हिम पास्ट टेंस में आ रहा है, इसलिए आई के साथ जो हेल्पिंग वर्ब लगेगा वो वॉज होना चाहिए। यहाँ नरेशन के नियम के अनुसार इज नहीं होना चाहिए, एम नहीं होना चाहिए, मतलब प्रेजेंट में नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला है, अगला कहता है सातवां प्रश्न, she aims to do well in exam. अमूमन यह भी बोलचाल की भाषा में हमें इसमें गलती नहीं दिखाई देती है, पर इसमें बी वाले हिस्से में गलती है। टू डू जो शब्द है इसको आपको बदलना पड़ेगा। यहाँ टू की जगह एम्स जब आया है ना, तो उसके बाद एट डूइंग होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर, और आठवां प्रश्न कहता है the team is now in field and about to take their place. इसमें देखिए सबसे बड़ी जो गलती है ये सी वाले हिस्से में है। सी वाले हिस्से में कहाँ है? टीम को जो जब हम प्रयोग करते हैं तो इसे सिंगुलर नाउन के रूप में प्रयोग कर रहे हैं, तो इसके लिए क्या होना चाहिए? देयर की जगह इट्स का प्रयोग करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब नौ नंबर हम देखते हैं। नौ नंबर कहता है tax evaders should be heavily fined as they are doing it intentionally. क्या होना चाहिए? इसमें बी वाला जो हिस्सा है fined as they are doing, इसमें परिवर्तन है। ये जो आर है इसकी जगह दे हैव बीन डूइंग, क्योंकि टैक्स इवेडर, टैक्स बहुत दिनों से चुरा रहे हैं, आज थोड़ी नई बात थोड़ी, ये एक दिन के लिए चुरा लिया, ठीक है। इस आधार पर फिर हम आगे बढ़ेंगे। दसवां प्रश्न है, दसवां प्रश्न कहता है he is representing my constituency. थोड़ा और बड़ा कर देते हैं तो आपको देखने में आसानी रहेगी। He is representing my constituency for the last five years. यह भी काफ़ी दिनों तक चर्चा में रहा, Telegram समूह में तो काफ़ी लोगों ने इस पर चर्चा की थी। इसमें ए वाला जो हिस्सा है इसमें गलती, ही इज रिप्रेजेंटिंग जो लिखा हुआ है इस मद में परिवर्तन होना चाहिए, इज की जगह यहाँ हैज बीन का प्रयोग होना चाहिए, तभी आपका यह वाक्य सही हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न।
अब देखिए यहाँ से फिल इन द ब्लैंक्स का हिस्सा शुरू होता है जो लोगों को बहुत ज़्यादा भयानक और डरावना लगता है। आइए हम देखते हैं। वी ऑल हैव खाली स्थान है the windowed girl. Windowed girl के पहले क्या शब्द लगना चाहिए? सिंपैथी विथ या सिंपैथी ऑफ, सिंपैथी एट और सिंपैथी फॉर। अब यहाँ सबसे बड़ी अड़चन आएगी कि आप सिंपैथी चारों में है तो उसके साथ क्या प्रयोग हो। कई बार क्या होता है अलग अलग शब्द होते हैं तो चुनना आसान होता है। अब एक चीज़ और देखिए, सिंपैथी जो शब्द है वो हमेशा नाउन की तरह प्रयोग होता है, संज्ञा की तरह, इसलिए सिंपैथी के बाद ये फॉर का प्रयोग होगा और यह वाला उत्तर सही होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। बारहवां प्रश्न है, the police fired on the mob when they, खाली स्थान है, turn noisy, turn violent, become abusive और फिजलिंग आउट। ये बड़ा विचित्र प्रश्न है, इसका उत्तर अगर आप देना चाहेंगे तो इसका उत्तर बी होगा। क्यों? देखिए टर्न, चूंकि मॉब वेन मतलब भीड़ थी, वो क्या हुई, मतलब पास्ट टेंस में जब जाता है तो टर्न का प्रयोग नहीं होगा क्योंकि ये प्रेजेंट रूप में आ जाता है या फिर फ्यूचर में आ सकता है। टर्न ही ज़्यादा अच्छा है। बिकम अब्यूजिव नहीं होगा, बिकेम होता तब भी बात सोच सकते थे, और फिजलिंग आउट तो होगा ही नहीं। इस तरह से एलिमिनेट करके आप तैयार करेंगे तो बहुत बढ़िया से आप कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, तेरहवां प्रश्न लेते हैं। He has the full facts but is deliberately hiding them. इसमें क्या होगा, फैक्ट्स के बाद वाला जो हिस्सा है उसमें क्या कहेंगे। यहाँ देखिए ए दिया हुआ है अंडर हिज स्लीव्स, मतलब अपने बाजुओं के नीचे, अपॉन हिज स्लीव्स उसके ऊपर, अप हिज स्लीव आस्तीन जिसको कहते हैं, और इन हिज स्लीव्स। क्या होना चाहिए इसमें? इसमें देखिए सी नंबर होना चाहिए, अप हिज स्लीव्स। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत बढ़िया फ्रेज है, इसको याद रख लीजिएगा। चौदह नंबर प्रश्न पे चलते हैं। चौदहवां प्रश्न कहता है you say to someone you are so full of yourself because you think they are very, उसके बाद खाली स्थान क्या होना चाहिए। इसमें देखिए पहला विकल्प दिया हुआ है अपसेट, प्लीज्ड, काम और प्राउड। तो ऐसे वाक्यों में फुल ऑफ योरसेल्फ का मतलब होता है कि आप अपने आप को महत्वपूर्ण समझते हैं, और जब महत्वपूर्ण कोई अपने आप को समझेगा तो अपने ऊपर गर्व करेगा, इसलिए यहाँ प्राउड आना चाहिए। आइए पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं। पंद्रहवां प्रश्न कहता है मेकिंग पाइज एंड केक्स, खाली स्थान है मिसेज रेड्डीज स्पेशलिटी। क्या होना चाहिए इसमें? पंद्रहवें प्रश्न के अनुसार मेकिंग पाइज मतलब आप बनाती हैं, मिसेज हैं तो महिला हैं, मिसेज रेड्डी वो बनाती हैं, तो इसमें विकल्प दिया हुआ है आर, वेयर, इज और हैज। देखिए चूंकि इनकी स्पेशलिटी है, अभी भी है, यहाँ है तो क्या होगा, इसका प्रयोग होगा, क्योंकि मिसेज रेड्डी विशेषज्ञ हैं तो आजीवन रहेंगी। आइए आगे बढ़ते हैं, सोलहवें प्रश्न की ओर देखते हैं। सोलहवां क्या है? सोलहवां कहता है इनवेरिएबल। इनवेरिएबल यहाँ अब आ गया है कि फॉलोइंग क्वेश्चंस फाइव अल्टरनेटिव दिया हुआ है, बेस्ट एक्सप्रेस द मीनिंग, मतलब Synonyms हो जाता है सिमिलर। अक्सर हम लोग सिमिलर वर्ड जो होते हैं उनको छोड़ देते हैं, लेकिन आपको ये गलत काम नहीं करना है। सोलह का पहला विकल्प दिया हुआ है यूजुअल, दूसरा दिया हुआ है यूनिवर्सल, तीसरा दिया हुआ है सिमिलर और चौथा दिया हुआ है कांस्टेंट। आप जब प्रैक्टिस सेट लगा रहे होंगे तो ऐसे प्रश्न जब भी आए तो उनको एक बार डिक्शनरी से देख लिया करें, वर्ड पावर आपका बढ़ेगा। और यहाँ हमारा जो सही उत्तर है वो डी होगा, कांस्टेंट होगा। आगे बढ़ते हैं, सत्रहवां लेते हैं। सत्रहवां कहता है larceny, L A R C E N Y. मैं तोड़ तोड़ के बता रहा हूँ, आपको समझने में आसानी रहेगी। इसका है स्टीलिंग, रिस्टोरेशन, डिस्प्यूटेबल और नॉक्सियस। कठिन शब्द दिया हुआ है, इसमें लार्सेनी का मतलब जाएगा स्टीलिंग, मतलब चोरी करने वाली कोई ऐसी कृत्य। नॉक्सियस का मतलब होता है हार्मफुल या पॉइजनस, और तो वह नहीं होगा, दोनों में से एक हो सकता था, तो स्टीलिंग ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अठारहवां। अठारहवां प्रश्न कहता है abnegation, A B N E G A T I O N. Abnegation बहुत विचित्र शब्द है, इसका मतलब होता है denial and rejection of a doctrine और बिलीफ, मतलब किसी बात को न मानना। इस आधार पर अगर देखें तो ए है लग्जरी नहीं होगा, हेराल्ड नहीं होगा, डेनियल मैंने बताया तो इसलिए डेनियल इसमें प्रयोग करेंगे। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न कहता है स्टबबॉर्न। स्टबबॉर्न का मतलब क्या होता है? खूंटा यहीं हिलेगा, मतलब आदमी अपनी बात पे ही अड़ा रहना, किसी दूसरे की बात न मानना। स्टबबॉर्न के लिए आपके पास विकल्प दिया गया है, टिमिड है, एरोगेंट है, एडामेंट है और एंग्री। यहाँ देखिए टिमिड, अगर आप ये एलिमिनेशन राउंड का प्रयोग करें तो इस आधार पर आप टिमिड और एंग्री इन दोनों को हटा सकते हैं, तो बचेगा क्या, आप कौन सा विकल्प बचेगा? ये सी वाला जो है एडामेंट है, हड़ा शंख बोलते हैं कई जगह, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और आज की सत्र का आखिरी प्रश्न देने जा रहा हूं आपको। आखिरी प्रश्न कहता है वेरासिटी। वेरासिटी का मतलब क्या होता है? वेरासिटी मतलब होता है हैबिचुअल ट्रूथफुलनेस, हमेशा ही बेचारा सच्चा काम करेगा, कभी गलत नहीं करेगा। इस आधार पर ट्रूथफुलनेस, हैबिचुअल आदत है होती है, ट्रूथफुलनेस यहाँ होगा, फ्रीडम नहीं होगा, विजडम नहीं होगा और लॉयलिटी नहीं होगा। इसी तरह से Synonyms हुआ, antonyms की भी एक बात कर लूँ। antonyms में देखिए अगला इक्कीसवां प्रश्न दिया है, वह कहता है डिलीजेंट। डिलीजेंट का उल्टा ऑपोजिट, एंटोनिम मतलब ऑपोजिट होता है। क्या होगा? डिलीजेंट का मतलब होता है कि अपने काम को या अपने ड्यूटी के प्रति समर्पित। इसके लिए सही विकल्प ए बी सी डी जो दिया हुआ है, ए का मतलब एक्टिव, बी का मतलब ऑनेस्ट, मतलब नहीं, सी में दिया हुआ है इंडस्ट्रियस और डी में दिया हुआ है लेजी। तो चूंकि डिलीजेंट मतलब पंक्चुअल होता है तो आलसी उसका ले लेंगे। एक और लेते हैं E one cent, E V A N E S C E N T, evanescent. Evanescent का मतलब क्या होता है? ऐसे शब्द हमने कभी सुना ही नहीं। इवेंसेंट का मतलब होता है कि soon passing out of sight, मतलब झट से गायब हो जाए, पलक झपकते ही गायब होना। इसमें चार विकल्प दिया हुआ है, इमिनेंट, परमानेंट, परवे परवेसिव और इमानेंट। क्या हो सकता है इसमें? इसमें बी वाला जो है परमानेंट, चूंकि ये पलक झपकते ओझल होना तो उसका स्थायी होगा। तीसवां प्रश्न लेते हैं, तीसवां तेईसवां तेईसवां प्रश्न कहता है फ्लोरिड। फ्लोरिड का आपको विकल्प दिया गया है, पहला विकल्प है वीक, उसके बाद दूसरा विकल्प है मोनोटोनस, तीसरा है पेल और चौथा होता है स्मार्ट। अब ये जो शब्द है फ्लोरिड का मतलब होता है कि लाल या पूरी तरह से खून वाला जो कम्प्लेक्शन है उसको फ्लोरिड कहते हैं। तो इसका ठीक विपरीत होगा सी वाला पेल, मतलब लाल टक टक लाल जिसको कहते हैं, कश्मीरी लोग जैसे दिखते हैं ना, और उसके विपरीत जो बीमार हो या डरा हुआ हो वो पीले रंग का दिखता है। आगे देखते हैं चौबीसवां प्रश्न। चौबीसवां प्रश्न कहता है maverick, M A V E R I C K. Maverick का मतलब होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो नियम न पालन करे, समूह में है वहाँ का नियम न, अगर किसी और जगह है तो वहाँ का नियम अनुपालन न करे। इसके लिए विकल्प दिया है रिडंडेंट, ओल्ड, डिपेंडेबल और कन्वेंशनल। चारों में से कौन सा हो सकता है? यहाँ जो डी है वो होगा कि जो आदमी सब कुछ मानता हो। पच्चीसवां प्रश्न कहता है डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन का विकल्प दिया है मोटिवेशन, रिप्लेनिशमेंट, बायस और इक्वालिटी। क्या हो सकता है यहाँ? डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है किसी के साथ अनफेयर या फिर भेदभाव वाली जो बात होती है, तो यहाँ भेदभाव का ठीक विपरीत होगा इक्वालिटी। अंग्रेजी वाले आज के सत्र में बस इतना ही। अगर आपको ऐसे सत्र अच्छे लगे हों तो आप इसको लाइक कर दीजिएगा और अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे भी और ऐसी अच्छी चीज़ें आएंगी। अगले सत्र में कुछ नया चीज़ लेकर के आता हूँ, तब तक बने रहिए हमारे साथ।